करवा चोथ की पौरान एक व्रत कथा वैसायब बंद कर घर आये तो देखा उनकी बहुत व्याकुल थी सभी भाई खाना खाने बैठे और अपनी बहन से भी खाने का आगरह करने लगे लेकिन बहन ने बताया कि उसका आज करवा चोथ कर निर्जल व्रत है और वैखाना सिरफ चंद्रमा को देखकर उसे अर्क देखर ही खा सकती है चुकि चंद्रमा अभी तक नहीं निकला है इसलिए वैभूग प्यास से व्याकुल हो थी सबसे छोटे भाई को अपनी भेन की हालत देखी नहीं जाती और वैदूर पीपल के पेड़ पर एक दीपक जलाकर चलनी की ओट में रख देता है दूर से देखने पर ऐसा प्रतीत होता है जैसे चतुरती का चंद उधित हो रहा हो इसके बाद भाई अपनी बेहन को बताता है चांद निकल आया है तुम उसे अर्ख देने के बाद भोजन कर सकती हो बेहन खुशी के मारे सेड़ियों पर चड़कर चांद को देखती है और उसे अर्ख देकर खाना खाने बैठ जाती है वे पहला टोड़ा मुँ में डालती है तो उसे चीक आ जाती है और दूसरा टोड़ा डालती है तो उसमें बाल निकल आता है और जैसे ही तीसरा टोड़ा मुँ में डालने की खुशिश करती है तो उसके पती की मिदती उपा समाचाग उसे मिलता है वे बॉखला जाती है उसकी भावी उसे सच्चाई से अफकत कराती है कि उसके साथ ऐसा क्यों हुआ करवा चोथ का वरत गलत तरीके से तूटने के कारण देवता उससे नाराज हो गए हैं और उन्होंने ऐसा किया सच्चाई जानने के बाद करवा निश्य करती है कि वे अपने पती का अंतिम संस्कार नहीं होने देगी और अपने सतीत से उन्हें पुनर जीवन दिला कर रहेगी वे पूरे एक साल तक अपने पती के शब के पास बैठी रहती है और उसकी देखवाल करती है उसके ऊपर उगने वाली सुई नुमा घास को वे एकत्रिक करती जाती है एक साल बाद फिर करवा चौत का दिन आता है उसकी सबी भावियां करवा चौत का ब्रात रती है जब भावियां उससे आश्यवाद लेने आती हैं तो वेपरतेक भावी से यम सुई लेलो बी सुई देदो मुझे भी अपनी जैसी सुहागिन बना दो ऐसा आगरह करती है लेकिन हर बार भावी उसे अगली भावी से आगरह करने को कह चली जाती है इस प्रकार जब छटे नंबर की भावी आती है तो करवा उससे भी यही बात दोराती है यह भावी उससे बताती है कि चूकी सबसे छोटे भावी की वज़े से उसका व्रट टूटा था अते उसकी पत्नी में ही शक्ती है कि वे तुमारे पती को दुबारा जीवित कर सकती है इसलिए जब वे आए तो तुम उसे पकड़ लेना और जब तक वे तुमारे पती को जिंदा ना कर दे उसे नहीं चोड़ना ऐसा कहकर वे चली जाती है सबसे अंत में छोटी भावी आती है करवा उनसे भी सुहागन बनने का आगरे करती है लेकिन वह टालम टोली करने लगती है इसे देख करवा उन्हें जोड से पकड़ लेती है और अपने सुहाग को जिन्दा करने के लिए कहती है भावी उससे छुड़ाने के लिए नौचती है, खस उठती है लेकिन करवा नहीं छुड़ती है अंत में उसकी तपस्या को देख भावी पसीच जाती है और अपनी छोटी उंगली को चीर कर उसमें से अम्बरत उसके पती के मुँमें डाल देती है करवा का पती तुरंद शिरी गणे शिरी गणेश कहता हुआ उठ बैठता है इस प्रकार प्रभू कर पासे उसकी छोटी भावी के मार्ध्यम से करवा को अपना सुहाग वापस मिल जाता है हे श्री वनेशा है, मा गौरी जिस पर करवा को चर सुहागन का बर्दान आपसे मिला है वैसा ही सब सुहागेनों को मिले है